पिचर जी, सार्दी नवरात्री के कलस्थ अस्थापन से ठीक पहले सूर्ज ग्रहन लगने जा रहा है। इस सुर्ज ग्रहन का प्रभाव रस अस्थापन पर क्या पढ़ने वाला है? हरर महादेव, जैवावा विद्धिनाथ दो अक्टूबर के रात में सुर्ज ग्रहन का प्रभाव पढ़ रहा है लेकिन ऐसा है कि भारत में वह द्रिश्य नहीं है रात्री में सुर्ज ग्रहन लग रहा है इसलिए जब यहाँ सुर्ज का उदय ही नहीं रहेगा तो फिर ग्रहन का प्रभाव क्या होगा? दो अक्टूबर रात्री के 9 बज करके 4.15 मिनट से ग्रहन प्रारंब होगा जो की 3 अक्टूबर 3 बज करके 17 मिनट तक रहेगा तो उस दिन यहाँ तो कोई प्रभाव नहीं है लेकिन ग्रहन है इसलिए कलसस्थापन में आप पवित्रता को धारन करें सनान करें और जिस घर में आप कलसस्थापन करेंगे उस घर को अच्छी तरह से साप सुथरा कर लें शाप सुथरा करके धोयें और सनान करें हो सके तो गंगा सनान कर लें अच्छा रहेगा कलसस्थापन के पहले सुधता अती आवस्यक है इसलिए सुधता के साथ ही कलसस्थापन करें और ग्रहन का प्रभाव यहां कुछ नहीं पढ़ में वाला है।